Hello everyone, welcome back to my channel. My name is Soni and welcome to Soni makeover. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ और मस्त होंगे। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, आज की वीडियो हमारी होने वाली है threading से रिलेटेड, यानी कि आज हम करेंगे eyebrow threading. और threading से पहले मैं बता दूं कि ये मेरी क्लाइंट है और इनकी एज है 19 इयर्स ओल्ड, यानी कि ये मेरी जो क्लाइंट है बहुत ज़्यादा एज में छोटी हैं, teenager हैं। तो teenager लोगों की threading कैसे करनी है वो आज मैं आप लोगों को एकदम डिटेल में बताऊंगी। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, threading के पहले हमें टेलकम पाउडर लगा लेना है ताकि हमारे स्किन में जो मॉइस्चर है वो अच्छे से सूख जाए। क्योंकि क्या होता है, जब अगर हमारे स्किन पे मॉइस्चर होता है ना तो जो धागा होता है वो बालों को अच्छे से पकड़ नहीं पाता है, धागा फिसलता है हमारी स्किन पे और हमारे हेयर्स पे। और हम एक हेयर्स को निकालने के लिए 4 से 5 बार threading चलाएंगे तब जाके वो एक बार निकलेगा। तो इसीलिए पाउडर लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और उसके बाद हमें ऊपर से स्टार्ट करना है। तो मैंने जैसा कि आप लोगों को दिखाया है कि थ्रेड के जो आईब्रो के जो हेयर्स है उसमें मैंने कुछ ज़्यादा हाथ नहीं लगाया है, यानी कि हमें जब भी किसी का आईब्रो करना है जितना ज़्यादा हो सके हमें मोटा ही रखना है, पतला नहीं करना है। अगर क्लाइंट को पतला चाहिए तो बाद में हम पतला कर सकते हैं, पहले तो मोटा ही करना है। Then उसके बाद जब हम नीचे का स्टार्ट करते हैं तो हमने पहले क्या किया था, सिर्फ ऊपर पकड़ा था, क्योंकि जो हमारा आईब्रो का शेप होता है ना वो अच्छे से हमें दिखाई देता है। और हमें पकड़ना कैसे है, दो उंगलियों से पकड़ना है और जहां हमारे आईब्रो का पॉइंट होता है, वहाँ एंगल होता है आईब्रो का, वहीं पे हमें पकड़ना है। जैसा कि आप लोगों को दिख रहा होगा कि दो फिंगर से हमने पकड़ाया है। और उसके बाद नीचे भी ज़ोर से हमें टाइट खींचना है। अगर लूज़ खींचेंगे, लूज़ स्किन रहेगी तो हो सकता है कि स्किन कट लग जाए, कट लग जाए स्किन में। जो थ्रेड होता है हमारा बिल्कुल कैंची की तरह काम करता है, और नहीं तो अगर लूज़ होगा तो अच्छे से हेयर्स भी नहीं निकलते और हमें शेप भी देने के लिए नहीं जमता है। Then उसके बाद <coughs> देखिए हमने एक जो ये हेयर्स है, हमने दो हेयर्स थे उसे रिमूव कर लिया है और हमने एंगल की तरफ पकड़ा है आईब्रो को ताकि हमें समझ में आए कि हमें शेप कैसे देना है। और हमने देखिए जितना ज़्यादा हो सक सकता था हमसे, हमने उतना मोटा रखा है। Then उसके बाद अब हम चेक करेंगे छोड़ने के बाद क्या हमारा आईब्रो का शेप ठीक ठाक दिख रहा है। तो मुझे थोड़ा सा ना ऊपर ना मोटा मोटा सा दिख रहा है, तो क्या करना है, अब हम ऊपर की साइड में हम थ्रेड चलाएंगे। और गाइस अगर हम किसी की आईब्रो मोटी करते हैं और क्लाइंट को पतली आईब्रो चाहिए तो हमें क्या करना है, ऊपर से हमें नहीं निकालना है हेयर्स को, क्यों कभी भी हमें नीचे से हेयर्स को जो निकाल के पतला करना है। नहीं तो क्या होता है, हमारी आईब्रो ना अगर हम ऊपर से हेयर्स को निकालेंगे तो हमारी आईब्रो गिरी हुई दिखती है, और अगर हम नीचे से दिखाएंगे तो उठी हुई दिखती है और अच्छा सा चेहरा खिलता हुआ दिखाई देता है, नहीं तो रोता हुआ दिखाई देता है। तो इन सब बातों का ध्यान देना है। और उसके बाद चेक करते रहना है, जहाँ कहीं से थोड़े बहुत हेयर्स दिखाई दे रहे हैं वो सारे हेयर्स को रिमूव कर लेना है, निकाल लेना है। और धागा जब भी चलाते हैं तो धागा एकदम टाइट होना चाहिए हमारा, धागे में नॉट नहीं होना चाहिए एक भी और लूज़ नहीं होना चाहिए। तो देख सकते हैं अब आईब्रो का हमने जो शेप था वो दे दिया है। अब बीच में जो हेयर्स हैं वो अब निकालेंगे। तो यहाँ पे बहुत सारे लोगों का कन्फ्यूज़न होता है कि यहाँ पे हम कैसे निकालें। तो गाइस क्या होता है, जो हमारा आईब्रो होता है, आईब्रो के बीच का जो पार्ट होता है वहाँ के हेयर जो होते हैं वो नोज़ एरिया से बढ़ते हुए फोरहेड की साइड जाते हैं, तो हमें ऊपर की साइड से ही धागे का कैंची जो है रखना है। देन उसके बाद देखिए अब इसको हमने कट कर लिया है, क्योंकि इसकी वजह से ये आईब्रो मोटा दिखाई दे रहा था, ये लंबा हेयर जो है इस वजह से। तो इसे हम अच्छे से कट कर लेंगे, ज़्यादा नहीं कट करना है। तो कितना अच्छा शेप आया है, हमने हमने कितने अच्छे तरीके से शेप दिया है। तो देख सकते हैं हमारा फाइनल लुक। गाइस अगर वीडियो हेल्पफुल लगी हो या फिर आपको आईब्रो का शेप पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। Thank you.